उनको लगा कि ये सब मर चुके हैं तो उनका एक जो पकिस्तानी कमांडर था उसने अपने जवानों को आदेश दिया कि इनको रीचेक करें वेसे कोई जिंदा तो नहीं है तो उनकी पकिस्तान के दोस्य निकायवाकर करके हमारे जवानों के सरीर के इंदर गुलियां दागने हैं तो मैं बिखोस्त था लकिन इतना बिखोस नहीं था कि उनको सुनना सकूंँ या देख ना सकूं तो जो मेरे सामने वाले साथी को जो जो सीने मा आकर 4,5,5 जो राउंड के ब्रस्ट मारे वेट बड़ी ऐसे उचलती थी उपर किते हैं सामने वाले को मारा बगल वाले को मारा, मैं भी इस तरह से ऐसे पड़ा हुआ था, उसमें फरस्ट में यहां पर ब्रस्ट मारे, फिर मेरे पैर में दो जगे पर मारे, उसको मैं देख रहा हूँ कि दुगा निकल रहा है, लेकिन उस गोले की पीड़ा को चुपचाप पड़ा सहता रहा, और उनको यकीन हो गया उसके उपर कब हमला कर दो, यह आवाज भी सुनी, तो मुझे लगा कि आरास्त मेरी पूरी टीम खतम हो जाएगी, तब उपर वाले से एक ही प्रात्न करी कि मुझे इतने जिंदा रख दे, कि मैं अपने साथियों तक सूचना दे सकूँ, और उनको बचा सकूँ, और यह सक परकानों के सरीर के अंदर गोलिया दाख मेले, और उनको फिर उसी रोटेशन से गोली मारी, और तब तक एक विस्वास भी मैंने पैदा कर लिया था कि अगर इसने सर और सीने में गोली नहीं मारी, चाहे मेरा हाथ, पैर, दोनों ही काट करके ले जाए, मैं उस तक नहीं कर तब मुझे लगए रब नहीं बचूँगए लेकिन कहते हैं कि जाको राखे साइयां मार सके न कोई और ये इस देश को हम भारत मा बोलते हैं जब तो बच्चे थे असास नहीं था वाग क्या बात। तो जिन्दा हूँ। दोनों हाथों से उसके राइफल को उठाने की कोशिस करी। यहाथ हिला नहीं। एक हाथ से राइफल उठाई वहाँ से ब्रस्ट फारिंग किया। फिर बाएं हाथ से पल्टा काया। दूसरे पत्थर से तीन, तीन चार जगे से फारिंग किया। तो जो उनको मुमेंटम था। जो हॉसले परस तूचुके था। वह भाग खड़े। दो-तीन मीटर गया। जाके देखता हूँ सामने उनके लंगर चल रहे। उनका लिविंग टेंट बना हुआ। उनके जो हैवी वेपन का डिप्लाइमेंट था। वो सब कुछ वहां पे लगा हुआ। उस समय जहन के अंदर एक ही पागल पन था अपमें सातियों को बचाना। फिर मैं वापस धीरे धीरे रेंगता हुआ। सातियों तक काया। फिर मुझे लगा कि नमें से हो सकता है मेरी तरह कोई साती होगा। जिंदा होगा। उनको देखा किसी का सर फटा हुआ था किसी के फेप्ले निकले हुए थे। बहुत देर बैठकर रोया भी फिर अपने आपको संभाला। चारो तरफ बरफ ही बरफ पहाड ये भी पताने कि हंदूस्तान कीदर है पकिस्तान कीदर है। घड़ु साल की सर्विश, 19 साल की उम्र, न उम्र का तजूर्बा न सर्विश का अनुभव। जाऊं तो जाूं काँं। तब ही एक ऐसी सक्ति थी, जो साथ दे रही थी, जब इसी सक्ति का आवास हुआ, उसकी आवाज का आभास हुआ कि बेटा इस नाले से नीचे लुड़क जा, बहुत पांसो मिटर लगभग नीचे रोल करता हूँ आया, और अपने साथियों जो नहीं चड़ पा रहे थे, उनको सूचना दिया, तो ये लगभग देड़ दो बजे का समय था, वहां से फिर कमांडिंग ओपसर तक मुझे ले जाया गया, फस्टेड तो हुआ, लेकिन बलड इतना निकल चुका था कि दिखाए देना बिलकुल बंद हो गया था, जो उनके पास पहुंचा तो उन्हो जालवाए, फोड़ी सी गर्मी महसूस है, वहां कि साथ थोड़ा साथ पानी पिलाते हैं, तो भी डॉक्टर साब आए गर उन्हों नों गुलगोज की बोतल पिलाई, फोड़ी सी एनरजी महसूस है, वहां साथ बता सकते हैं, तो उनको बताया किसा, उपर ये घटना करम लास्ट मनों ने बोला, जवान की रिक्वार्मेंट क्या है, मकर सब जवान की रिक्वार्मेंट अमिनिशन और फिल्ड पट्टी की है, वहां खाने के लिए नहीं चाहिए, इसे गूप नहीं लगती है, बस इतना कहते कहते तभी डॉक्टर ने कौन सा इंजक्शन लगाया फिर मुझे पता नहीं कहां पर हूँ, फिर होस आया तीन दिन बाद देखा उपर पंक्खा चल रहा है, पता चला कि 92 बेस हॉस्पिटल सीरी नगर, और वहीं से मुझे बेस हॉस्पिटल दिल्ली रेफर कर दिया, और 16 महीने तक उस हॉस्पिटल में रहा है, 16 महीने तक 15 अगस्त 1909 में को जब ये परमवीर चक्र का जो अनॉंसमेंट हुआ, तो वहां पर ही मुझे बेस हुआ है, चार हमको यखीन नहीं होता कि कोई भी इनसान जब ऐसी परिस्तितियों से गुजरता है तो उसका बयान कैसे कर सकता है, लेकिन ये आप अपनी बहादुरी का एक पर्चम जो है वो फैलाएं दिया है, 15-15 गोलियां आपने खाई हुई अपने शरीर में और सोच रहे हैं आप केवल देश के बारे में, देश भक्ती के बारे में, सैनिक के लिए सैनिक इस्ट इंपोर्टन नहीं है, उसका राष्ट इंपोर्टन है, वो रहे न रहे, लेकि आपकी जैसे कह रहे थी कि आपके बहुत से अच्छे मित्र जो थे जो आपके साथ टीम में थे, वो भी शहीद हो गए, कटिन है सर्थ, बहुत इस चीज़ को दौराना, इस चीज़ को आपके मुक से सुना, अद्बोद है सर्थ, अद्बोद है, बहुत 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